हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solution. मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की ये नई वीडियो हमने आप लोगों के लिए इसलिए बनाई है क्योंकि स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग की ओर से यानी SOL की ओर से सभी बच्चों के सेकंड फेज़ के Hall ticket रिलीज़ कर दिए हैं। चाहे उन बच्चों ने अपने फर्स्ट फेज़ के एग्ज़ाम दिए थे, बट फिर भी यहाँ पर SOL ने हर एक बच्चे के जो Hall ticket है वो रिलीज़ कर दिए। चाहे आपने अपने पहले चरण के ओपन बुक एग्जामिनेशन दिए थे या फिर आपने अपने पहले चरण के ओपन बुक एग्जामिनेशन नहीं दिए थे, सभी बच्चों के लिए Hall ticket रिलीज़ कर दिए गए हैं। अब बच्चे बार-बार ये कमेंट करके मैसेजेस करके पूछ रहे हैं कि सर जी मैंने तो दे दिया था, मेरा पोर्टल पे सक्सेसफुली अपलोड भी हो गया था आंसर और मुझ पर मेल भी आ गया था, मेरे ईमेल आईडी पर मेरे पास में मेल भी आ गया था कि भाई आपका आंसर शीट सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। बट फिर से जो ये अब नए admit card रिलीज़ किए गए हैं SOL की ओर से, तो इस पर ये नया हमारे एग्ज़ाम डेट और ये दोबारा से नई नई चीज़ें क्यों आ रही है जिन बच्चों ने दे दिया फिर भी। सो गाइस, बहुत सारी कन्फ्यूज़न है आप लोगों की एग्ज़ाम को लेकर, सेकंड फेज़ के किन बच्चों को देना है किन बच्चों को नहीं देना। आप पहले ही इतना कंफ्यूज हो क्योंकि बहुत सारे बच्चे आप में से ऐसे थे जो समय रहते अपने OBE पोर्टल में अपलोड नहीं कर पाए अपनी स्कैन आंसर शीट और उन्हें मेल करना पड़ा। और मेल के बाद में थोड़ी देर बाद में या फिर रात तक आपके पास में एक ईमेल आता है अलर्ट का, जिसमें लिखा रहता है कि your answer sheet could not be completed या सबमिटेड, और ऑटो रिस्पॉन्स का सबमिटेड का ऑप्शन आता है उस जगह पर आपके लिखे हुए कि भाई आपका आंसर शीट जो है वो ऑटोमेटिकली सबमिट हो गया है, बट वहाँ पर आप अपलोड नहीं कर पाए हो। सो गाइस, बहुत सारी ऐसी कंफ्यूजन हैं। अब इन मेल्स को देखने के बाद में आप, आपको लग रहा है कि भाई मेरे को भी देना है कि नहीं देना एग्जाम सेकंड फेज में, लेकिन अब अगर आप अपना admit card डाउनलोड करते हो तो अगर आप देखोगे तो आपके, आपने बेशक से अपलोड कर दिया स्कैन करके अपनी आंसर शीट, बट फिर भी आप लोगों के नए एग्जाम डेट शो हो रही है जो कि 14 सितंबर से स्टार्ट होने वाली है। So guys, a lot to know and a lot to discuss. Before we begin please subscribe our channel, क्योंकि इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग और नई नई वीडियोस आप लोगों के लिए मैं लेकर आता रहता हूं। क्या कंफ्यूजन है, कैसे क्या कंफ्यूजन है, सारे के बारे में बात करेंगे। लेकिन admit card भी आया है, आपको कैसे डाउनलोड करना है क्योंकि बहुत सारे बच्चे डाउनलोड नहीं कर पा रहे, उसके बारे में भी बात करूंगा। दूसरी बात, किन बच्चों को एग्जाम देना है किन बच्चों को नहीं देना, ये बहुत बड़ी कंफ्यूजन है, तो इस कंफ्यूजन को भी आज की इस वीडियो हम दूर करने वाले हैं। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज की हम अपनी इस वीडियो को।
सो गाइस, सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, अपनी SOL की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर आएंगे और इस पर आने के बाद में आपको ये चेक करना है कि भाई आप लोगों का admit card आ रहा है कि नहीं, क्योंकि ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट्स का, जिन बच्चों ने पहले भी अपना ओपन बुक एग्जामिनेशन पहले चरण में जो 10 तारीख 10 अगस्त से आपके 31 अगस्त के बीच में हुए हैं, इनमें दिए हैं, बट फिर भी उनका फिर से admit card आ रहा है। बच्चों ने बहुत सारी मेहनत करी थी तो उनका दिमाग ख़राब हो रहा है। एक बार आप भी इस तरीके से चेक कर लें, फिर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि भाई क्या कन्फ्यूज़न है यहाँ पर, क्या सॉल्यूशन इसका निकल के आ सकता है या कैसे क्या होगा। सबसे पहले आपको अपनी SOL की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। इस प्रकार का इंटरफेस आएगा आपके सामने और आपको यहाँ पर फिर कंटिन्यू टू वेबसाइट करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू टू वेबसाइट करेंगे आपके सामने एक नई स्क्रीन ओपन होकर आ जाएगी और आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे और आपको इस स्टूडेंट डैशबोर्ड पर क्लिक करना है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, एक बार ये पिक्चर ध्यान देंगे, आपको स्टूडेंट डैशबोर्ड पे एक स्टूडेंट्स की पिक है जिसमें उसका चेहरा नहीं है, सर पे टोपी है और यहाँ पर आपको इस पे टैप करना है। जैसे आप इस पे टैप करेंगे तो आपके सामने एक नई विंडो ओपन होकर आ जाएगी, एक नई स्क्रीन ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ पर आप लोगों को अपना SOL रोल नंबर और बारकोड एक्यूरेट आई कार्ड पे या फिर आपकी जो फ़ी रिसिप्ट पे मेंशन है आप बिल्कुल वही भरेंगे। और इसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, फिर नीचे आप यहाँ पर लॉगिन वाले इस बटन पर टैप करेंगे। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे आप लोगों के सामने एक नई स्क्रीन कुछ इस प्रकार की ओपन होकर आ जाएगी। सो गाइस, जैसे ही आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में, पीसी, लैपटॉप में अपने स्टूडेंट डैशबोर्ड को ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर अब आपको पहले तो बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे थे ओपन बुक एग्जामिनेशन से रिलेटेड, जैसे आज का पेपर डाउनलोड करने के लिए या फिर आप लोग अपने स्टूडेंट पोर्टल पे जाना चाहते थे तो उसका लिंक भी यहाँ पर था। बट अब यहाँ पर सिर्फ आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं, एक एग्जामिनेशन फॉर्म के लिए जो आप भरना चाहते हैं, ये आपके 30 अगस्त से 8 सितंबर तक आप भर सकते हो। और दूसरा ऑप्शन आप लोगों को नीचे मिलता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं UG admission ticket for open book examination 2020। सभी कोर्स के बच्चे अपने स्टूडेंट डैशबोर्ड में प्रवेश करेंगे और इसके बाद इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही स्क्रीन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ वाइट कलर की स्क्रीन ओपन होकर आ जाएगी, कुछ इस प्रकार की, जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ। गाइस, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये वाइट कलर की स्क्रीन आ जाएगी, आप देख सकते हैं। और इसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, थोड़ा सा वेट करना है क्योंकि ये थोड़ा लोडिंग में टाइम आएगा और यहाँ पर लिखा भी आएगा आपका प्लीज़ वेट। तो ये जो वाइट कलर की आप लोगों के सामने स्क्रीन ओपन होकर आएगी तो इसके बाद में देखो ऑटोमेटिकली आप लोगों के सामने आ गया ये दिल्ली विश्वविद्यालय। अपने आप को थोड़ा सा आपको वेट करना है, थोड़ा सा पेशेंस रखना आप लोग। हो सकता है आपके स्मार्टफोन में ये ओपन ना हो या फिर आप लोगों के कंप्यूटर में अगर नेटवर्क स्लो तो ओपन ना हो, तो आप लोग एक काम ज़रूर करेंगे, आप अपने नज़दीकी किसी साइबर कैफ़े या कंप्यूटर स्क्रीन पर इसको एक बार चेक कर लेंगे तो आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार की स्क्रीन ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोगों के लिए लिखा हुआ है admission ticket for open book examination 2020। इसके बाद में आपको नीचे से स्क्रॉल करना है इसको थोड़ा सा, फिर वहाँ पर आपकी कुछ वेरियस डिटेल्स होगी कुछ इस प्रकार की।
सो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो ये admit card का स्क्रीन कुछ इस प्रकार का होगा। यहाँ पर आपके कुछ वेरियस डिटेल्स आपके नाम होंगे। ये ड्यू टू कुछ सिक्योरिटी रीज़न से मैंने इसको थोड़ा सा ब्लर कर रखा है। इसके बाद में आप लोगों को नीचे स्क्रॉल करके आना है। जैसे आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो वहाँ पर आपका एक बड़े बड़े अक्षरों में आपका एग्जामिनेशन रोल नंबर भी लिखा होगा और इसके बाद में आप लोगों को नीचे आपके सब्जेक्ट की डिटेल्स भी लिखी होगी कुछ इस प्रकार की। सो गाइज़ आप देख सकते हैं जैसा कि यहाँ पर आप जैसे बहुत सारे बच्चे होंगे, आप लोगों ने अपने पहले भी admit card देखे होंगे और उस पर आप लोगों के यहाँ पर पार्ट, यहाँ पर आपके सब्जेक्ट का नेम, यहाँ पर सब्जेक्ट और उसका कोड और इसके साथ में यहाँ पर एग्ज़ाम की डेट और उसकी टाइमिंग लिखी है। सो गाइस देखो 15 सितंबर से आप लोगों के एग्ज़ाम है, 14 सितंबर से है वैसे तो फर्स्ट ईयर का जो पार्ट वन के स्टूडेंट्स है B.A programme के, उनकी यहाँ पर एक तरीके से पूरी datesheet वहाँ पर चौदह तारीख से उनकी हैगी, लेकिन पंद्रह तारीख से फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स जो B.A programme के उनकी है। तो यहाँ पर हिंदी का पेपर है, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पंद्रह सितंबर का शो हो रहा है। और यहाँ पर ग्लोबलाइजेशन का पेपर जो बच्चे ने सक्सेसफुली दे दिया था, हिंदी का पेपर भी सक्सेसफुली अपलोड कर दिया था इस बच्चे ने, जिस बच्चे का मैं आपको दिखा रहा हूँ सारे पेपर इस बच्चे के सक्सेसफुली अपलोड हो चुके थे समय से पहले, बट इसका भी admit card शो हो रहा है। आप देख सकते हैं नीचे आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं वो सारे के सारे सब्जेक्ट विथ डेट शो हो रहे हैं। अब क्वेश्चन ये बनता है कि क्या जो ये मेरा admit card आया है ये इस पे मुझे एग्ज़ाम देना है या नहीं देना। पहली बात, पहला क्वेश्चन ये, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखते हो, अगर आप थोड़ा सा बैक आओगे तो आप लोगों के लिए मैंने बताया था कि दो ऑप्शन आप लोगों के लिए थे कुछ इस प्रकार के। सो गाइज यहाँ पर सिर्फ आप लोगों के सामने दो ऑप्शन आते हैं। पहला ऑप्शन आप देख सकते हो कि भाई आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भरना है सेकंड फेज़ के मॉक ओपन बुक एग्जामिनेशन के लिए, तो एक तो ये ऑप्शन आता है। और नीचे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपके एडमिशन टिकट के लिए, एडमिशन टिकट आप लोगों ने आई होप देख लिया होगा, थोड़ा नहीं खुल रहा आपके फ़ोन में तो पेशेंस रखिए, आप लोग हमसे कांटेक्ट कीजिए या फिर आप लोग अपने नियरेस्ट किसी साइबर कैफ़े में जाइए या ऐसे फ्रेंड का इस्तेमाल करें उस समय जिनके फ़ोन में इंटरनेट काफ़ी तेज़ चलता है, उससे बोले एक बार चेक करें इस तरीके से, तो वो चेक करेगा। इसके बाद में जो ये इस वाला ऑप्शन में आप देखो एग्जामिनेशन जब फॉर्म आप फिल करते हो तो यहाँ पर सेकंड नोटिस में डायरेक्टली ये बात कही गई है कि भैया कि वही स्टूडेंट्स के लिए है second phase of mock test या सेकंड फेज़ ऑफ एग्जामिनेशन जो OBE का है, सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने फर्स्ट फेज़ के ओपन बुक एग्जामिनेशन में अपीयर नहीं हुए थे, या फिर उन लोगों का जो पेपर था अपलोड नहीं हो पाया था, या फिर वो स्टूडेंट्स थे जो अपना आंसर स्क्रिप्ट्स को ईमेल भी नहीं कर पाए थे और टाइम के दौरान में। तो गाइस ऐसे सिचुएशन में अब आपके मन में बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे कि भाई मुझको देना है या नहीं देना। तो गाइज मैं आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि भाई सबसे पहली बात कि जो आपका एग्ज़ाम की जो डेट है ये चौदह सितंबर की आई है, पहली बात तो अच्छी तरीके से समझ लो यहाँ पर सभी बच्चे।
और दूसरी बात, जो आप फॉर्म भर सकते हो वो 30 तारीख से आप 8 सितंबर तक भर सकते हो। ओके, अब एक चीज़ ये भी ध्यान रखना, अभी 31 तारीख ही आज की हुई है, अभी भी आप लोग अगर गिनोगे तो लगभग आपके पास में 7 दिन, एक वीक अधिकतम, इससे ज़्यादा ही है, वैसे 7 दिन लेके चलो आप, 7 दिन आपके पास में है। मैं आपको बता दूं कि आपके सामने कुछ ऑप्शंस आएंगे या कुछ और नए notification आएंगे, इसमें आपसे स्पेशली आप लोगों के लिए हो सकता है SOL videos भी बना के भेजेगा कि अगर आप लोगों ने अपलोड कर दिया था तो आप लोग ना करें अप्लाई, या करना है सभी स्टूडेंट्स को तो कैसे करना है, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स का फिजिकल एग्ज़ाम तो होगा या नहीं होगा ऐसी कोई भी बात नहीं आई है। और जो फिजिकल एग्ज़ाम की अगर बात भी हो रही है तो अगर आप जब अपना admit card पूरा भी मैंने जैसा कि बताया तो उस पूरे के पूरे admit card में डेट और टाइम तो मेंशन है, बट फिजिकल एग्ज़ाम के लिए कोई सेंटर मेंशन नहीं है। आप पूरा का पूरा admit card check कीजिए, कहीं पर भी जो भी मैंने बताया admit card, वहाँ पर आपका एग्जाम सेंटर मेंशन नहीं है कि इस बच्चे को फलाने जगह पर एग्ज़ाम देने के लिए जाना है। तो भाई जो बच्चे फिजिकल एग्ज़ाम देने वाले हैं तो पहली बात तो उनके लिए admit card I hope मैं 90% श्योर हूँ, 10% श्योर नहीं हूँ, ये उनके लिए नहीं है। दूसरी बात, अब बात ये आती है कि भाई एग्ज़ाम देना पड़ेगा इस हिसाब से, तो भाई जब सब बच्चों का खुल रहा है तो क्या पता सबको देना पड़ेगा। अब आपके मन में ये सवाल भी आ सकता है, तो कृपया थोड़ा सा पेशेंस रखिए, इस वीडियो को अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी प्रकार की जो भी अगर इतनी सुई सुई की नोक पे बराबर भी कोई नई अपडेट्स आती है ना, तो मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा। और जितनी बड़ी भी अपडेट्स होगी तो वो सबसे पहले हमारा चैनल आप लोगों के लिए लेकर आता है और लेकर आएगा भी, और उसको बिल्कुल बारीकी से, बिल्कुल अच्छी तरीके से मैं आपको एक्सप्लेन करने की भी कोशिश करूंगा। ओके, तो नाउ अब आपको करना है कि आप थोड़ा सा वेट कीजिए, admit card डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि कई बार साइड का इशू होता है, कल को कल को admit card डाउनलोड ना होए और आपको एग्ज़ाम भी देना पड़े तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी आप लोगों को, क्योंकि जहाँ पर अगर आपको फिजिकल एग्ज़ाम देना पड़ेगा अगर बाई चांस, तो भाई बड़ी दिक्कत वाली बात है। क्यों बड़ी दिक्कत वाली बात है, सर्वर इशू हो गया तो आप कहीं इधर उधर जा भी नहीं सकते, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है, फ़ोन में रहेगा तो कम से कम साइबर कैफ़े वालों को व्हाट्सअप कर दोगे या फिर उसे मेल कर दोगे तो वो उसी टाइम आपका प्रिंट आउट निकाल देगा। तो बहुत सारी बातें हैं। इसी तरीके से अभी आप लोग स्टिल क्या कीजिए, अभी देखिए ये जो नोटिस है, इस नोटिस को पढ़ने के बाद डायरेक्टली ये बात निकल के आती है कि भैया जिन बच्चों ने अपना अपलोड कर दिया था या फिर ऐसे बच्चे जो ईमेल के थ्रू भेज चुके थे उन्हें ज़रूरत नहीं। बट यहाँ प्रॉब्लम एक ये भी है कि भाई साढ़े ग्यारह बज चुके थे, उसके बाद हमने मेल किया है, तो शायद आपका आंसर अप, उन्होंने रिसीव नहीं किया हो, शायद आपका आंसर उनके पास नहीं मिला हो, इस वजह से अब यहाँ पर हो सकता है प्रोबेबली, मैं I am not sure इस टाइम पे कि आपको पेपर देना पड़ सकता है। अगर आपने साढ़े ग्यारह बजे से या आपके जो भी लिमिटेड टाइम आपको दिया गया था चार घंटे का, क्योंकि सुबह साढ़े सात बजे से लेकर अगर आप देखेंगे अलग अलग शिफ्ट की अलग अलग टाइमिंग थी। यहाँ पर मैं मॉर्निंग शिफ्ट की बात करूँगा कि सुबह साढ़े सात बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक का टाइम, चार घंटे का टाइम था आप लोगों के लिए, तो इससे आपका अधिक टाइम हो गया। तो हो सकता है कि भाई आपके एक दो तीन चार जितने भी पेपर हैं आपने अच्छी तरीके से उसे अपलोड नहीं किया था, और मेल करने के बाद भी आपने देरी कर दी थी, इस वजह से आप लोगों को हो सकता है कि दोबारा देना पड़ जाए। बट अभी इसकी संभावना सिर्फ टेन परसेंट है, क्योंकि ये संभावना भी अब इसलिए है क्योंकि admit card आप लोगों के भी आए हैं, सभी बच्चों के आए हैं। दूसरी बात, अब एक बात ये भी हो सकती है कि SOL ऐसा चाहता है कि भाई कि जितने भी बच्चे थे ना सबके उन्होंने admit card दिए हैं, जिन बच्चों को देना होगा या जिन बच्चों को एग्जाम होगा वो स्पेसिफिकली एक एक बच्चों को नहीं छांटना चाह रहे, इसलिए उन्होंने सबको दे दिया। जो बच्चे इसके लिए एलिजिबल होंगे वो ईजिली डाउनलोड कर लेंगे और अपना पेपर भी दे देंगे। आशा करता हूँ आपको ये बात भी समझ में आ रही होगी। और इसी प्रकार की अपडेट्स के लिए आप हमसे जुड़ें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है आपके लिए, इसके लिए कोई चार्ज नहीं है। और इस भलाई के काम में हम आपके साथ खड़े हैं, हमसे जो भी मदद होगी आपसे हम आपको पूरा का पूरा सपोर्ट देंगे, चाहे वो गारंटी सीरीज से एग्जाम के दौरान में पहले भी दी थी फिर से देंगे, और एक एक सब्जेक्ट के बारे में आपको अच्छी तरीके से भी बताएंगे कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये यहाँ से कीजिए, यहाँ से कीजिए, क्योंकि पिछली बार काफ़ी कम समय था, आपकी बार तो थोड़ा टाइम भी है। तो गाइज़ मैं आप लोगों के लिए इसी प्रकार की जो वीडियोज़ हैं वो लेकर आता रहूँगा। मिलते हैं गाइज़ हम अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।